Dopahar ka bhojan। आज इसमें बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर कर रहे हैं। पहला प्रश्न है कि दोपहर का भोजन कहानी के लेखक कौन है? चार ऑप्शन है अमरकांत, मोहन राकेश, कबर कबीर दास, हरिशंकर परसाई। तो हमारा सही जवाब है अमरकांत। आपको जो प्रश्न आते हैं उन पे आप टिक मार्क लगाते जाइए, इससे आपकी तैयारी भी साथ-साथ होती रहेगी। दूसरा प्रश्न है, सिद्धेश्वरी के कितने बेटे हैं? इसमें पहला ऑप्शन है दो, दूसरा ऑप्शन है चार, तीसरा ऑप्शन है तीन, चौथा ऑप्शन है पाँच। तो इसका सही जवाब है उत्तर तीन, यानी कि ग ऑप्शन यहाँ पर सही जवाब है। प्रश्न आ रहा है कि सिद्धेश्वरी के बड़े बेटे का क्या नाम है? ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है मोहन, दूसरा ऑप्शन है रामचंद्र, तीसरा है राम, चौथा है प्रमोद। तो इसमें हमारा सही जवाब है ऑप्शन ख रामचंद्र। प्रश्न है, सिद्धेश्वरी के मझले बेटे का क्या नाम है? यहाँ पर हमें चार ऑप्शन मिल रहे हैं, मोहन, श्याम, प्रमोद और सोहन। तो इसका सही जवाब है मोहन। प्रश्न है कि मोहन की उम्र क्या है? पहला ऑप्शन है पंद्रह साल, दूसरा ऑप्शन है अठारह साल, तीसरा है बीस साल, चौथा है सात साल। तो यहाँ पर सही जवाब है अठारह साल। प्रश्न है, सिद्धेश्वरी के पति का क्या नाम है? ऑप्शन है राम प्रसाद, दूसरा ऑप्शन है मोहम्मद खान, तीसरा ऑप्शन है मुंशी चंद्रिका प्रसाद, चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर सही जवाब है मुंशी चंद्रिका प्रसाद। प्रश्न है, अंत में जब सब खा चुके थे तब कितनी रोटी बची थी? ऑप्शन है दो रोटी, दूसरा ऑप्शन है चार रोटी, तीसरा ऑप्शन है एक रोटी, चौथा ऑप्शन है एक भी नहीं। तो यहाँ पर सही जवाब है एक रोटी। प्रश्न है कि दोपहर का भोजन पाठ का मुख्य पात्र कौन है? पहला ऑप्शन है मुंशी जी, दूसरा है रामचंद्र, तीसरा है मनोज, चौथा है सिद्धेश्वरी। तो सही जवाब है सिद्धेश्वरी। प्रश्न है, अंत में सिद्धेश्वरी के अलावा और कौन बचा था जिसने खाना नहीं खाया था? पहला ऑप्शन है उसका बड़ा बेटा रामचंद्र, दूसरा ऑप्शन है उसका पति मुंशी जी, तीसरा ऑप्शन है उसका सबसे छोटा बेटा प्रमोद, या फिर कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है उसका सबसे छोटा बेटा प्रमोद वह था जिसने खाना नहीं खाया था सिद्धेश्वरी के अलावा। सबसे छोटा बेटा प्रमोद, उसने खाना नहीं खाया था।
प्रश्न है, अमरकांत को साहित्य अकादमी पुरस्कार कब मिला? इसका ऑप्शन है 2006 में, दूसरा ऑप्शन है 2007 में, तीसरा ऑप्शन है 2013 में, चौथा ऑप्शन है 2010 में। तो सही जवाब है 2007 में। प्रश्न है कि मुंशी चंद्रिका प्रसाद ने रोटी के स्थान पर खाने के लिए क्या मांगा? पहला ऑप्शन है गुड़ तथा गुड़ का ठंडा रस, दूसरा ऑप्शन है एक कटोरी पनियाई दाल, तीसरा ऑप्शन है चने को तरकारी, चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई भी नहीं। तो यहाँ पर सही जवाब है गुड़ तथा गुड़ का ठंडा रस। प्रश्न है, दोपहर का भोजन कहानी में सिद्धेश्वरी झूठ क्यों बोलते हैं? पहला ऑप्शन है सबको भ्रमित करने के लिए, दूसरा ऑप्शन है झूठ बोलना उसकी आदत है, तीसरा ऑप्शन है डर के कारण, चौथा ऑप्शन है परिवार में एकता बनाए रखने के लिए। तो इसका सही जवाब है परिवार में एकता बनाए के रखने के लिए। चौथा ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही जवाब। दोपहर का भोजन कहानी में कौन सा पात्र बीमार है? पहला ऑप्शन है रामचंद्र, दूसरा ऑप्शन है प्रमोद, तीसरा ऑप्शन मोहन, चौथा ऑप्शन मुंशी जी। इनमें से बीमार कौन है हमें यह बताना है। तो इनमें से बीमार है पहला ऑप्शन रामचंद्र, यहाँ पर सही जवाब है। प्रश्न है कि रामचंद्र क्या काम करता है? पहला ऑप्शन है मैकेनिक का, दूसरा ऑप्शन है प्रूफ रीडिंग का, तीसरा है ड्राइवर का, चौथा है अध्यापन का। तो सही जवाब है बी ऑप्शन प्रूफ रीडिंग का काम रामचंद्र कर। प्रश्न है कि दोपहर का भोजन कहानी में सिद्धेश्वरी का मूल स्वर क्या है? मूल स्वर क्या मतलब क्या है, मूल भाव यहाँ पर क्या है सिद्धेश्वरी का? तो पहला है वर्ग संघर्ष, दूसरा है अपनी नाकामियों के विरुद्ध संघर्ष, तीसरा समाज में व्यापक व्यापक आर्थिक विषमता, चौथा ऑप्शन है शोषण के विरुद्ध संघर्ष। तो यहाँ पर मूल भाव जो है उसका है वर्ग संघर्ष करना, अलग-अलग क्लासेस में जो डिफरेंस पाए जाते हैं उनके प्रति संघर्ष करना। प्रश्न आता है कि सिद्धेश्वरी किसकी झूठी थाली लेकर के खाने को बैठी थी? यहाँ पर चार ऑप्शन मिलेंगे, पहला रामचंद्र की, दूसरा मुंशी जी की, तीसरा प्रमोद की, चौथा उपरोक्त में से कोई भी नहीं। तो यहाँ पर सही जवाब है मुंशी जी की थाली लेकर के वो खाना खाने के लिए बैठी थी जो झूठी थी। प्रश्न नंबर सत्रह है, रामचंद्र की उम्र कितनी है? ऑप्शन है इक्कीस वर्ष, तेईस वर्ष, चौबीस वर्ष या बीस वर्ष। तो यहाँ पर सही जवाब है इक्कीस वर्ष। प्रश्न आता है कि सिद्धेश्वरी के खाते समय आंसू टपकना कैसी व्यथा को दर्शाता है? व्यथा यानी दुख, खाना खाते हुए वह रोने लग जाती है, उसके आंसू टपकने लग जाते हैं, तो यह किस प्रकार का दुख है, किस चीज़ को दिखा रहा है? इसमें हमें चार ऑप्शन मिले हैं। पहला ऑप्शन है अमीरी, अमीरी में कोई भी दुखी नहीं हो सकता है। दूसरा है गरीबी, तीसरा ऑप्शन है दोनों या इनमें से कोई भी नहीं। तो निश्चित रूप से इसका सही जवाब है गरीबी।
प्रश्न है, अमरकांत जी का जन्म कब हुआ था? इसका ऑप्शन है सन उन्नीस सौ बावन में, 1924 में, 1925 में या 1950 में। तो सही जवाब है सन 1925 में अमरकांत जी का जन्म। प्रश्न है कि जब मोहन खा रहा था तब घर में कौन प्रवेश करता है? उत्तर में चार ऑप्शन हमें पहले मिलेंगे, रामचंद्र या मेहमान, अंकल या मुंशी चंद्रिका जी। तो इसका सही जवाब है जब मोहन खाना खा रहा था तब घर में सबसे पहले मुंशी चंद्रिका जी प्रवेश करते हैं, यानी कि आते हैं घर में। यह थे आज के हमारे पाठ दोपहर का भोजन के प्रश्नोत्तर, बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर। इसी तरह के प्रश्नोत्तर देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.